तो आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपको भी व्हाट्सएप पर जो है कॉल कनेक्शन प्रॉब्लम आ रही है, जी हाँ दोस्तों, कनेक्शन या फिर रिकनेक्शन की प्रॉब्लम शो हो रही है, जब भी आप किसी को वॉइस कॉल या फिर वीडियो कॉल करते हो व्हाट्सएप पर और अगर आपको जो है कनेक्टिंग की प्रॉब्लम शो हो रही है तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हो। तो गाइज़ अगर आप भी जाना चाहते हो तो इस वीडियो को पूरा देखना, बिल्कुल भी स्किप मत करना। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कर लीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस अगर आप भी व्हाट्सएप पर किसी को भी वॉइस कॉल या फिर वीडियो कॉल करते हो, उस टाइम अगर आपको जो है कनेक्टिंग या फिर रिकनेक्टिंग की प्रॉब्लम शो हो रही है तो आज की इस वीडियो में आपको एक ऐसा आसान तरीका बताऊंगा जिससे कि दोस्तों बड़ी आसानी से आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाओगे। तो सबसे पहले दोस्तों आपको करना क्या है, सबसे पहले तो आपको जो है अपने मोबाइल के सेटिंग्स में जाना है। मोबाइल के सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पर आपको एक ऐप का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। जी हाँ दोस्तों, आपको ऐप्स का ऑप्शन मिलेगा, या फिर गाइज अगर आपके पास रेडमी का मोबाइल है तो आपको ऐप्स का ऑप्शन मिलेगा, और अगर आपके पास जो है अदर कंपनी का मोबाइल है तो आपको जो है सर्च बार का एक ऑप्शन दिखेगा ऊपर की और आपको सर्च बार पर क्लिक करने के बाद ऐप्स आपको यहाँ पर सर्च करना है। जैसे आप ऐप सर्च करोगे तो गाइज़ आपको जो है यहाँ पर ऐप्स का सेक्शन आपको मिल जाएगा, या फिर गाइज़ आपको एप्लीकेशन मैनेजमेंट या फिर एप्लीकेशन मैनेजर करके ऑप्शन मिलेगा। तो यहाँ पर आपको सिंपली अपने मोबाइल की सेटिंग्स में उस ऑप्शन को ढूंढना है। इसके बाद गाइज़ आपको ऐप्स वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और गाइज़ यहाँ पर आपको मैनेज ऐप्स का ऑप्शन दिखेगा, तो सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है। और इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपकी मोबाइल की सभी एप्लीकेशन आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर आपको व्हाट्सएप एप्लीकेशन को ढूंढना है। यहाँ पर आपको सर्च बार का भी ऑप्शन मिलता है, यहाँ पर आप व्हाट्सएप सर्च भी कर सकते हो और आपको व्हाट्सएप एप्लीकेशन पर क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको क्लियर डेटा और क्लियर फोर्स स्टॉप का आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको नीचे की ओर ऑप्शन शो करेगा, या फिर दोस्तों आपको स्टोरेज में ऑप्शन यहाँ पर ये दिख सकता है। तो फिलहाल यहाँ पर नीचे की ओर ऑप्शन शो करा है, तो सबसे पहले आपको क्लियर डेटा पर क्लिक करने के बाद क्लियर ऑल डेटा पर क्लिक करके आपको इसका डेटा आपको क्लियर ऑल डेटा कर देना है। और डेटा क्लियर करने के बाद फिर से गाइज आपको व्हाट्सएप को लॉगिन करना होगा। फिर से आपको व्हाट्सएप में अपना नंबर डाल करके फिर से आपको लॉगिन करना होगा। तो फिलहाल यहाँ पर मैं क्लियर ऑल डेटा कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पर आपको फोर्स स्टॉप भी यहाँ पर कर लेना है। क्लियर डेटा करने के बाद यहाँ से गाइज आपको बैक आना है और इसके बाद गाइज आपको जो है प्ले स्टोर में आकर के अगर आपके व्हाट्सएप पर कोई अपडेट आया तो यहाँ पर प्ले स्टोर से आपको व्हाट्सएप को सर्च करके अपडेट कर लेना है। तो यहाँ पर आप देखते हो अभी व्हाट्सएप पर अपडेट शो हो रहा है, तो मैं यहाँ पर अपडेट पर क्लिक करके व्हाट्सएप को यहाँ पर प्ले स्टोर से अपडेट कर लेता हूँ। और दोस्तों व्हाट्सएप को अपडेट करने के बाद आपको अपने जो है मोबाइल में सबसे पहले यहाँ पर नोटिफिकेशन बार में आने के बाद यहाँ पर आपको जो एक एयरप्लेन मोड का ऑप्शन शो करेगा। अगर आपको नेटवर्क की प्रॉब्लम आ रही है तो एयरप्लेन मोड को यहाँ पर आपको सबसे पहले ऑन करना है। इस पर क्लिक करने के बाद फिर से आपको इस पर क्लिक करना और नेटवर्क नेटवर्क जो है गायब हो जाएगा और दोबारा आपका नेटवर्क आ जाएगा और इसके बाद आपके जो है मोबाइल की नेटवर्क की प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाएगी।
और इसके बाद गाइस आप अपने मोबाइल में व्हाट्सएप को ओपन कर सकते हो। व्हाट्सअप अगर आपने क्लियर डेटा कराया तो यहाँ पर आपको फिर से लैंग्वेज चूज़ करने के बाद नेक्स्ट पर क्लिक करना और गाइस यहाँ पर आपको एग्री एंड कंटिन्यू पर क्लिक करके आपको अपना फ़ोन नंबर डालना है, जिस भी नंबर पर आपका व्हाट्सअप था। इसके बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। और इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपका जो है फिर से व्हाट्सअप आपका लॉगिन हो जाएगा। आपके नंबर पर ओटीपी आएगा और यहाँ पर ओटीपी डालने के बाद यहाँ पर जो है आपका व्हाट्सअप फिर से चालू हो जाएगा। सो यहाँ पर ओटीपी आ चुका है, इसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक करना है। परमिशन को यहाँ से आपको अलाउ करना है और यहाँ पर आपका व्हाट्सएप फिर से चालू हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको रिस्टोर पर क्लिक करके यहाँ पर आपको अपना डेटा फिर से रिस्टोर कर लेना है और यहाँ पर आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। और सो इस तरीके से आपका जो है व्हाट्सएप फिर से आपने क्लियर डेटा करा होगा तो चालू हो जाएगा। और उसके बाद गाइज आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। इसके बाद जब भी आप किसी को वीडियो कॉल करोगे तो आपको जो है कनेक्टिंग इस तरीके से प्रॉब्लम आपको शो नहीं करेगी। सो यहाँ पर अब जो है मैं वीडियो कॉल करके आपको यहाँ पर दिखा लेता हूँ। सो यहाँ पर मैं इस वाले नंबर पर यहाँ पर वीडियो कॉल यहाँ पर कर लेता हूँ और यहाँ पर अभी जो है किसी भी तरह की कोई भी प्रॉब्लम आपको इस तरीके से शो नहीं करेगी। सो यहाँ पर वीडियो कॉल यहाँ पर जा रहा है। यहाँ पर मैं जो है वीडियो कॉल को सो यहाँ पर आप देखते हो अभी जो है तो गाइस कुछ इस तरीके से आप इस प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हो। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिएगा।